पहली मार्च से जैसे ही 60 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लोगों को कोविड-19 का टीका लगना शुरू हो गया है, ऐसे में तिब्बती धर्मगुरु दलाईलामा को भी कोरोना वैक्सीन लगाने का मामला सरकार के विचाराधीन है। इस संबंध में तिब्बत निर्वासित सरकार की ओर से भी जिला स्वास्थ्य विभाग से आग्रह किया है। सीएमओ कांगड़ा डॉक्टर गुरदर्शन गुप्ता ने बताया कि कुछ दिन पहले तिब्बत निर्वासित सरकार की ओर से तिब्बती धर्मगुरु दलाईलामा और उनके आसपास के सहयोगी लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने का आग्रह किया गया था। इस संबंध में निर्वासित सरकार की ओर से एक लिस्ट भी मुहैया करवाई गई थी। भारत सरकार के निर्देशों के तहत उस समय संभव नहीं था क्योंकि उस समय सिर्फ हेल्थ और फ्रंटलाइन वर्कर को वैक्सीन लगनी थी। ये मामला भारत सरकार के ध्यान में है। इस संबंध में कोई भी निर्णय लिया जाता है तो दलाईलामा को वैक्सीन लगाई जाएगी। भारत सरकार के निर्देशानुसार एक मार्च से 60 साल से अधिक आयु वर्ग और 45 से 60 वर्ष आयु वर्ग के वो लोग जिन्हें कोमोरबिडिटी है उन्हें कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है। उसमें तिब्बती धर्मगुरु दलाईलामा को भी ये वैक्सीन लगनी है। निर्वासित सरकार की ओर से जो लिस्ट दी गई थी उसमें कुछ लोग 60 वर्ष से कम है। ये मामला सरकार के विचाराधीन है। कोई भी अंतिम निर्णय आता है तो स्टैंडर्ड एसओपी के तहत सरकार के दिशा निर्देशों के तहत उनका भी टीकाकरण किया जाएगा।
कुछ दिन पहले हमें तिब्बतन सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से एक जो थी रिक्वेस्ट आई थी कि हिज हॉलीनेस दलाई लामा जी को और उनके निकट जो लोग रहते हैं कुछ लोगों को वैक्सीनेट करने के लिए। तब ये संभव नहीं था क्योंकि भारत सरकार के दिशा निर्देशों के मुताबिक सिर्फ फ्रंटलाइन और हेल्थ केयर वर्कर्स को ही वो वैक्सीन लगनी थी। ये मामला सरकार के विचाराधीन है, ठीक है। जैसे ही इसके बारे में कोई निर्णय लिया जाता है और क्योंकि हिज हॉलीनेस जो है वो साठ साल की से ऊपर है तो उनकी वैक्सीनेशन होनी है। जैसे ही इसके बारे में कोई अंतिम फैसला लिया जाता है सरकार द्वारा, उनको प्रायोरिटी पे दलाई लामा जी को भी और भी जित, जितने को प्रोमिनेंट सिटीजन्स हैं उनको वैक्सीनेट किया जाएगा as per as the standard SOPs.